आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एकदम halwai style आलू गोभी की मसालेदार सब्जी की रेसिपी, वो भी घर पर उपलब्ध मसालों से और एकदम इजी तरीके से। Hello everyone, welcome back to my channel. तो आइए बनाते हैं आलू गोभी की मसालेदार सब्जी। आलू गोभी की सब्जी बनाने के लिए हम सबसे पहले गोभी ले लेंगे और गोभी को इस तरीके से कट कर लेंगे मोटा मोटा। तो ये मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम गोभी लिए, इसको मैंने अच्छे से धोकर कट कर लिया है। इसी तरीके से कट करना है जिससे मैस नहीं हो गोभी। और ये लिए मैंने चार मीडियम साइज के आलू, इनको भी मैंने छील करके धो करके मोटा मोटा कट कर लिया है, पानी में डाल दिए जिससे काले नहीं पड़े। ये लिए मैंने प्याज और टमाटर, ये दो प्याज और तीन टमाटर। तो प्याज को मैंने चॉप किया है और टमाटरों को भी मैंने चॉप किया है बारीक बारीक। और ये गोभी जो बारीक कट हो गई थी उसको मैंने और बारीक कर लिया है चॉप करके। ये मसाले में बहुत अच्छा टेक्सचर देगी, गाढ़ा करेगी मसाले को। ये लिए मैंने साबुत धनिया, काली मिर्च, ये तीन हरी मिर्ची, लहसुन और अदरक। इससे मैं स्पेशल मसाला तैयार करूँगी। और ये खड़े मसाले लिए मैंने, तेज़पत्ता, दालचीनी, इलायची, चक्रफूल और साबुत लाल मिर्च। तो हम लेंगे कुकर, कुकर में डालेंगे एक छोटा चम्मच तेल, जो सब्जी वाला चम्मच होता है उससे हमें तेल डालना है। तेल को हम कर लेंगे गरम। देखिए इतना तेल लेना है हमें, यदि कम पड़ेगा सब्जी में तो बाद में हम और ले लेंगे। स्टार्टिंग में हमें इतना ही लेना है। तेल गरम हो चुका है, अब हम इसमें डालेंगे गोभी के फूल। तो इनको मैंने अच्छे से धोकर पोंछ लिया। उसके बाद इस तरीके से इनको हम फ्राई कर लेंगे, सेलो फ्राई। तो इस तरीके से लगातार चलाते हुए गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए इनको हमें फ्राई करना है। तो एक बार इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और नमक। तो चुटकी भर हम हल्दी पाउडर डाल देंगे और नमक हमें डालना है एक तिहाई चम्मच या टेस्ट के अनुसार। अच्छे से मिक्स करेंगे, इससे बहुत ही प्यारा कलर आएगा गोभी में। तो इस तरीके से मिक्स करते हुए इसे भूनेंगे गोभी को। जब हम इस गोभी को बनाएंगे तो ये एकदम halwai style बनकर तैयार होगी गोभी और आलू की सब्जी। तो इस तरीके से हमें भून लेना है। तो देखिए गोभी हमारी भुन चुकी है, अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। गोभी को इसी तरीके से निकाल लेना है। तो ये मैंने निकाल लिया है गोभी को। अब हम डालेंगे इसमें आलू।
तो आलू को भी मैंने पानी से निकाल कर पोंछ कर लिया है। इनको भी हमें इसी तरीके से सेलो फ्राई करना है, भूनना है लगातार चलाते हुए, और गैस का फ्लेम रखना है मीडियम टू लो। तो इनको भी हल्का सा क्रिस्पी होने तक हम भून लेंगे इसी तरीके से चलाते हुए। तो आलू भी हमारे भुन चुके हैं। अब हम इनको बाहर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आप इस तरीके से आलू गोभी की सब्जी बनाओगे तो एकदम halwai style बनकर तैयार होगी, बेहद ही टेस्टी और स्वादिष्ट। तो सभी आलू को हम निकाल लेंगे, मैंने निकाल लिए हैं। अब हम फिर से तेल डालेंगे एक छोटा चम्मच। तेल को हम गर्म होने देंगे और तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरे को भूनने देंगे क्योंकि तेल गर्म हो चुका है तो जीरा भी हमारा भुन चुका है। इसमें खड़े मसाले डाल देंगे, दालचीनी, तेज़पत्ता, चक्रफूल, इलायची, इनको भी हम भून लेंगे। तो गैस का फ्लेम रखेंगे इस टाइम लो, और लो फ्लेम पर ही हमें भूनना है इन खड़े मसालों को। फिर हम डालेंगे इसमें एक साबुत लाल मिर्च। लाल मिर्च को एंड में डालना है जिससे ये जले नहीं। अब हम डालेंगे इसमें प्याज। तो ये मैंने दो प्याज लिए, इनको मैंने इस तरीके से चॉप कर लिया है बारीक बारीक, आप कट भी कर सकते हो। इनको हमें लगातार चलाते हुए और कलर चेंज होने तक भूनना है और गैस का फ्लेम रखना है मीडियम। तो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब हम डालेंगे इसमें फूल गोभी के टुकड़े। तो ये मैंने लिए आधा कप, इनको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। इनको डालने से ग्रेवी में गाढ़ापन आएगा, बहुत ही अच्छी ग्रेवी बनकर तैयार होगी। तो इस तरीके से ज़रूर डालना। मैं एकदम हलवाई के तरीके से ये रेसिपी बनाना बता रही हूँ, वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो देखिए ये भी मैंने भून लिए हैं लगातार चलाते हुए। हलवाई लोग एक चीज़ और डालते हैं जो मैं अभी बताने वाली हूँ आपको। तो ये लिया है मैंने हरी मिर्ची, लहसुन, अदरक, साबुत धनिया का पेस्ट। तो इस तरीके से हमें पेस्ट बनाकर डालना है, इससे बहुत ही प्यारी खुशबू आएगी और जो मसाला तैयार होगा वो बेहद ही टेस्टी और स्वादिष्ट तैयार होगा। इस मसाले को डालने से, इस तरीके से पीस कर डालने से इनको भी हम भून लेंगे लगातार चलाते हुए, मीडियम टू लो रखते हुए गैस का फ्लेम। हमें अच्छे से भूनना है इस पेस्ट को भी। तो फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है। इसी तरीके से बिल्कुल अच्छे से भून लेना जब तक इसमें प्यारी सी खुशबू ना आने लगे। ये बिल्कुल अच्छे से भून चुके हैं। अब हम डालेंगे डेढ़ चम्मच इसमें धनिया पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर जो डेली यूज में लेते हैं वही वाला। फिर डालेंगे हल्दी पाउडर आधा चम्मच। फिर हम डालेंगे नमक टेस्ट के अनुसार आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा।
फिर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, इससे बहुत ही प्यारा कलर आएगा इस सब्जी में। थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें गरम मसाला, क्योंकि खड़े मसाले डाल दिए इसलिए मैंने गरम मसाला थोड़ा डाला क्वांटिटी में। अच्छे से मिक्स करेंगे, बिल्कुल अच्छे से। गैस का फ्लेम रखेंगे कम। अच्छे से मिक्स कर दिए मसाले। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो ये मैंने डाला एक चौथाई कप पानी डाल दिया इसमें मसाले में, इसे जले नहीं मसाला। अच्छे से मिक्स करेंगे और मसाले को हमें बिल्कुल अच्छे से पकाना है। तो देखिए ये मसाला भी हमारा लगभग पक चुका है। मसाला पकने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट। जो टमाटर हमने चॉप करके रखे हैं बारीक बारीक, उनको डाल देंगे इसमें। अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटरों को भी हमें खुला ही पकाना है थोड़ी देर के लिए, लगातार चलाते हुए। तो इस तरीके से यदि परफेक्ट तरीके से मसाला पकाकर तैयार करोगे तो एकदम halwai style, रेस्टोरेंट स्टाइल सब्जी बनकर तैयार होगी। अब हम ढककर पका लेंगे इसको जब तक कि ये अच्छे से ना पक जाए टमाटर मसाले के साथ। बीच में चेक कर लेंगे एक दो बार। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से हमारा मसाला पक चुका है, तेल रिलीज कर दिया है इसने मसाले ने। इसी तरीके से हमें तैयार करना है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। सेम ऐसे ही हमें मसाले को पकाकर तैयार करना है। अब हम डालेंगे इसमें आलू और गोभी। तो हम डाल रहे हैं आलू। तो फ्रेंड्स और भी आपको नई नई रेसिपीज़ देखनी हो तो आप मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पर विजिट कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, वहाँ से देखकर आप इन पेजेस पर जा सकते हो। अच्छे से मिक्स करेंगे, कोट करेंगे। पहले हमें बिना पानी डाले ही इसको कुछ देर के लिए पकाना है, लगभग दो मिनट के लिए इसी तरीके से। और उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे जिससे मसाला इस सब्जी में अच्छे से मर्ज हो जाए, चला जाए जो आलू और गोभी है इनमें। अब हम डालेंगे इसमें पानी। तो एक गिलास पानी मैंने ले लिया है, डाल दिया है और आधा गिलास और डाल देंगे। ग्रेवी कंसिस्टेंसी आप जैसी रखना चाहते हो उस हिसाब से पानी डाल सकते हो, पर मैंने ज़्यादा पानी इसमें ऐड नहीं किया है, मैं थोड़ी गाढ़ी ही रखूँगी ग्रेवी। अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम लिड लगाकर ढक्कन बंद करके इसमें सिर्फ एक सीटी लेंगे, क्योंकि यदि हमने ज़्यादा सीटी ले ली तो गोभी मैश हो जाएगी। तो एक सीटी लेने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम सब्जी को चेक कर लेते हैं क्योंकि इसकी सीटी अपने आप निकल चुकी है। वाह, देखिए कितनी प्यारी सब्जी लग रही है, एकदम halwai style. और गोभी भी बिल्कुल मैश नहीं हुए। सेम ऐसे ही हमें तैयार करना है। जो कुछ बारीक टुकड़े थे वो मैश हो जाते हैं, पर जो बड़े-बड़े पीसेस थे वो बिल्कुल भी मैश नहीं हुए। तो अब हम इसको सर्व कर देंगे। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द। धन्यवाद।